झारखंड लोक सेवा आयोग की ओर से ली गई 7वीं से लेकर 10वीं सिविल सेवा पीटी परीक्षा को लेकर लगातार हंगामा जारी है। मामले को लेकर अभ्यर्थियों की ओर से आंदोलन किया जा रहा है। इस सड़क से सदन तक का जो ये आंदोलन है अब ऑनलाइन यानी कि ट्विटर, फेसबुक और सोशल मीडिया पर भी जो अभ्यर्थी हैं, जो छात्र हैं, झारखंड के छात्र हैं, वो लगातार इस आंदोलन को तेज करने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही कुछ लोग धरने पर बैठे हैं तो कुछ लोग आमरण अनशन भी कर रहे हैं। यानी कुल मिलाकर कहें तो चारों तरफ से राज्य सरकार JPSC को घेरने की कोशिश हो रही है और कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों के हक में यह लड़ाई लड़ा जा रहा है। हमारे साथ इमाम सफ़ी है, उनसे पहले जानते हैं, उसके बाद और एक मित्र है हमारे साथ जो लगातार आंदोलनरत है, फिलहाल अभी वो अनशन पर है। सभी बताएंगे ये आंदोलन कहाँ तक जाएगी, क्योंकि सड़क से सदन अब ट्विटर और फेसबुक तक चला गया है।
बिल्कुल, जब किसी भी राज्य में जब मुख्यमंत्री युवाओं के साथ गद्दारी करता है तो यही होता है, विश्वासघात करता है तो यही होता है। युवाओं ने सरकार को बनाया था कितना उम्मीद के साथ, उन्होंने बार बार अपने सदन में जब प्रतिपक्ष में थे तो बोलते थे कि पांचवी जेपीएससी सीबीआई जांच कराएंगे, छठी जेपीएससी रद्द करेंगे। छठी जेपीएससी का यानी जेपीएससी का वो हिस्ट्री और ज्योग्राफी उन्होंने कम से कम 50 बार बोला था, बड़े बड़े स्टेज में बोला था कि उसका हिस्ट्री ज्योग्राफी सभी पता है।
अभ्यर्थी जो है वो ट्विटर पर भी यानी सोशल मीडिया पर भी मुखर है पूरी तरह। क्या कहेंगे, क्या कुछ चल रहा है वो?
बिल्कुल, अभी जैसे देखिए सोशल मीडिया में भी हमारा ट्रेंड चल रहा है। अभी हम लोगों ने भी बहुत सारे ट्वीट किए हैं और #CBI4JPSC का जो हैशटैग चल रहा है उसमें लगभग अभी 56,000 के आसपास अभी मतलब कि ट्वीट हो चुके हैं और रिट्वीट्स भी हो रहे हैं। और मतलब कि लगातार हम लोग बताने का प्रयास कर रहे हैं कि किस तरह से झारखंड में अनियमितताएँ, भ्रष्टाचार और विसंगतियाँ लगातार बढ़ रही हैं। उसके बाद भी माननीय मुख्यमंत्री को जिस उद्देश्य और परिकल्पना के साथ लाया गया था वो आज नहीं दिख रहा है। झारखंड के युवा रो रहे हैं। आप देखिए ना सर कि लगभग लगभग 99% ऐसे मैं चीज़ों के बारे में आपके सामने बात करूंगा कि 99% यूट्यूब में हेमंत सोरेन के खिलाफ सिर्फ कमेंट आ रहे हैं। तो हेमंत सोरेन को इस चीज़ को समझना चाहिए, जिस दिन वो सत्ता ग्रहण किए थे, जिस दिन वो शपथ लिए थे, उस दिन 99% लोगों के अंदर एक प्रशंसा थी और लोग बोल रहे थे कि नहीं ये सीएम कुछ करेंगे, बड़ा बदलाव लाएगा, एक नए युग की शुरुआत होगी। लेकिन आने के बाद एक नया युग नहीं बल्कि हमें एक कलयुग देखने को मिला। और जिस युग में हम अपने अंदर के वो सारे जज्बात और योग्यता को आज खो देने का मन कर रहा है। लग रहा है कि सारे मार्कशीट और MR sheet सारे अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को जला के राख कर दें। हमारा किस काम का आखिर वो डॉक्यूमेंट्स जब हमें नौकरी नहीं दे पाएगा वो जो डॉक्यूमेंट।
तो हेमंत सोरेन से, खासकर मुख्यमंत्री से युवा जो है झारखंड के वो खासा नाराज है। और कुछ लोग हैं हमारे साथ, हम आपको दिखाना चाहेंगे, वो लोग धरने पर बैठे हैं और सूचना ऐसी मिल रही है कि मुख्यमंत्री आवास घेरने की रणनीति भी बनाई जा रही है। लगातार विद्यार्थियों की ओर से आंदोलन को तेज किया गया है। हम चाहेंगे कि उनसे भी बात करें, क्योंकि दो तरफ विद्यार्थी बैठे हुए हैं, कुछ लोग अनशन कर रहे हैं तो कुछ लोग आंदोलन सड़क से सदन तक पहुंचाने की कोशिश में है। हमारे साथ हैं और भी अभ्यर्थी, उनसे बात करेंगे। बताएंगे रणनीति लगातार जो है वो आंदोलन के तहत चल रहा है, कुछ लोग अनशन कर रहे हैं, तो अभ्यर्थी हैं आप लोग प्रदर्शन के मूड में हैं।
हाँ।
कल सीएम आवास घेराव की सूचना है, क्या है ये पूरा कार्यक्रम?
सर, कल जैसा कि सब लोगों को पता है कि हमारा महाजुटान होने वाला है इसी बापू वाटिका में, और ये बहुत ही सिंबॉलिक मूवमेंट होने वाला है और जिसमें हम लोग मुख्यमंत्री तक न्याय गुहार यात्रा करने वाले हैं उनके आवास तक, और जो बहुत पीसफुल होगा, बहुत ही उसमें जितने भी ज़िले हैं हमारे 24 ज़िले, सभी ज़िले से लोग आएंगे। जैसे कल हज़ारीबाग हम लोग गए, हज़ारीबाग में अवेयरनेस कैंपेन चलाया हम लोगों ने, गिरिडीह में अवेयरनेस कैंपेन चल रहा है, रामगढ़ में अवेयरनेस कैंपेन चल रहा है, बोकारो में चल रहा है, अभी लोग यहाँ आमरण अनशन में भी बैठे हुए हैं, हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं। तो आप देखिए कि किस तरह से कितने सारे लोग जो है दिन ब दिन अवेयर होते जा रहे हैं और इस JPSC के घपले और गड़बड़ी को समझते जा रहे हैं, सिस्टम की गड़बड़ी को समझते जा रहे हैं। और मुझे लगता है कि इसी गड़बड़ी को ध्यान में रखते हुए इसको सुधारने की वजह से कल सभी लोग आएंगे और हमारे इस आंदोलन में हमारा साथ देंगे। और इसी आंदोलन के बदौलत आज तक हमने जो जीत हासिल की है, आगे भी इसी आंदोलन के बदौलत हमारी जीत होगी सुनिश्चित।
एक बात तो तय है, एक बात अगर हम कहेंगे तो ये तय है कि पहले जो स्थिति थी कि JPSC का जो पिछले आंदोलन हुआ है, छठी JPSC कहें या और JPSC परीक्षाओं को लेकर जो आंदोलन हुआ है, उन आंदोलन को देखें और इस बार के अगर आंदोलन को देखें तो ये आंदोलन कुछ हद तक तेज हुआ है। अभ्यर्थी जो है वो जागरूक हो रहे हैं, उनके अभिभावक जो है वो जागरूक हो रहे हैं और लगातार आंदोलन का समर्थन भी कर रहे हैं। तो कल मुख्यमंत्री आवास का घेराव का कार्यक्रम है। अब देखने वाली बात होगी कि इस कार्यक्रम के दौरान क्या कुछ आने वाले जो आंदोलन का जो और कड़ी होगा उसमें क्या होगा। चंदन भट्टाचार्य, ETV Bharat, Ranchi.